हालो फ्रेंद्स, वेलकम टू माझ चानल, तो आज हम बनाने वाले हैं पालक बणीर और वो भी इतने ही इजी वे में कि जब भी आपको पालक बनीर खाने का मन करेगा आप खुचुछ से प्रिपेर करेंगे ना कि रे crisis बनेर करेंगे और ये पालक बनीर काने के बाद कोई नह एक टमाटर और तीन हरी मिर्च और कुछ लसुन और अद्रक के आपको कलिया लेनी है तो उसे हम पेस्ट बना लेंगे तो यहां पे खड़े गरम मसाले में मैंने यहां पे तेज पत्ता और एक दाल चीनी ली है और कटे हुए प्याच तो चलिए आप हमें क्या करना है आधी क 12-13 मिनिट मतलब आपको तब अब तक हमाटर काल्ग आपको पालक करने लेकीन क्यों न हम यही पानी का next step नेक्स step में हमें क्या करना है कढ़ाई गरम करनी है और उसमें 2-3 चमज तेल डालना है यहाँ पे बटर का स्टमाल कर सकते हैं थोड़ा सा बटर थोड़ा सा तेल भी चलता है तेल धोड़ा गरम हो जाने के बाद इसमें आप तेज पत्ता और तालचीनी डाल दे, वो थोड़ा सा भून चाहे, अपना फ्लेवर तेल में छोड़ दे, तो फिर उसके बाद आप यहाँ पे एक से देड़ चमज लसुन अद्रक की पेस्ट डाल दे, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर ले, भून ले, ये प्रोस इसे दो से तीन मिनिट रस्ट देते हुए, इसे मिक्स करें, थोड़े देर के बाद आप देखेंगे कि हमारा जो प्याज है, वो थोड़ा गोल्डन हो गया है, मतलब इसका कच्छा पंच चला गया है, तो इसमें हम एक चमज कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, हल्दी डाल आदा चमज, एक चमज जीरा पाउडर और एक चमज धन्या पाउडर, अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, अब यह हम ड्राय रोस्ट करेंगे, तो अगर हम इसमें ड्राय रोस्ट करते रहें, तो हमारा जो मसाला है, वो पूरी तरीके से जल जाएगा, तो इ इससे क्या होगा हमारा जो मसाला है उसमें मॉइस्चर भी बना रहेगा और वो अच्छी तरीके से भून भी जाएगा इसमें से स्मेल इतनी अच्छी आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती है और उसे एक्सपीरियन्स करने के लिए आपको पालक पनीर घर पे बनाना पड़ेगा जब यह अच्छी तरीके से भून जाए तो हम क्या करने वाले हैं इसमें जो हमने पालक और टमाटर का पेस्ट बनाया था वो हम इसमें डाल लेंगे देखिए कितना फ्रेश ग्रीन करन लग रहा है अब इसे अच्छी तरीके से मिला लीजिए अब इसे दो से तीन मिनिट तक की रस दे दे के इसे कुक करें याद रखे पालक को कुक करते सबए आपकी जो फ्लेम है वो स्लो होनी चाहिए यह इतनी इजी रेसिपी है कि आप घर में कभी भी कितनी भी जल्दवाजी में बना सकते हैं बहुत इजी ली बन जाता है और सबको बहुत पसंद भी आता है और बच्चों के लिए तो बहुत हिल्दी भी होता है अब हमें इसमें क्या करना है स्वादानुसन नमक मिक्स करना है अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजे ये बनाते समय ना आपको मसाले भूनने की जंजट है ना पीसने की जंजट है बहुत ही फास्ट बन जाता है और हेल्दी भी है अब यहाँ पे हमें क्या करना है एक चमच करम मसाला पाउडर डालना है इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर ले और हमारी पनीर की करीवी तो रेड़ी हो गई याद रखे जब भी यूज़ पालक पनीर बनाना है तो पनीर फ्रेश ही यूज़ करें अब इस स्टेज में हम क्या करेंगे अपने पनीर को इसमें आड़ करेंगे टोटली यहाँ पे मैंने 200 ग्राम पनीर का इस्तमाल किया है अब हम इसे ढख के तीन से चार मिनिट के लिए स्लो फ्लेम में कुक होने देंगे यह प्रोसेजियोर मैंने दो से तीन बार रिपीट किया है ताकि हमारी पालक की ग्रेवी जो है वो अच्छी तरीके से कुक हो जाए तो दो से तीन मिनिट के बाद मैं इसे रीचिक कर रही हूँ आप देख सकते हैं इसका कलर बदल रहा है अब भी इसे थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी इसे क्या होगा हमारा जो पनीर है वो सौफ्ट एड जूसी बनेगा और जो पालक की जो ग्रेवी है वो अच्छी से कुक हो जाएगी जो पनीर के साथ आप छे से मिक्स अप हो जाएगी तो इसे फिर से ड़ट के दो से तीर मिनिट कुक होने दे और दो से तीर मिनिट का मौका देने के बाद चलिए हम इसे चेक करके देखते हैं, तो आप देख सकते हैं, इसका कलर जो है, वो पूरी तरीके से बदल चुका है, ये देखिए, चलिए, अब आप हमें क्या करना है, अब हमारे पालक पनेर तो रेडी हो चुकी है, अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे, और उसी के साथ ह हैं, उसमें थोड़ा सा तेल डालिए, एक चमज और आधा चमज जीरा, जीरे को अच्छे तरीके से क्राकल होने दे, फिर उसके बाद इसमें आप दो सुखी लाल मिर्च अड़ करें, इससे इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत इन्हांस हो जाता है, मुझे कुछ मिला नही तो मैंने चूरी से ही इसे मतलब हिला दिया, अब इसे अच्छी तरीके से तेल गरम हो जाने के बाद, मिर्ची ने भी अपना कलर थोड़ा डार कर लिया है, तो अब हम इसे निकाल लेंगे, तो पालक बनीर मैंने प्लेट में अल्रेड़ी निकाल ली थी, सॉफ कर ली थी, अब हम उपर से तर्का डाल लेंगे, अगे देखे, डिलिशियस, लाविश, हमारा पालक बनीर जो है वो रेडी हो जुका है, कितनी सिंपल और कितनी आसान रेशिपी है, पसंद आये तो चानल पे बने रहे, लाइक और सस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले, तब तक के बिल्या से तुने, बाइ!